जिज्ञासा के माध्यम से खुशी। That's TRS clips Hindi, happiness through curiosity. दोस्तों मैं बहुत मुश्किल सवाल आपसे पूछने वाला हूँ।
हम्म।
ये हमने एक्चुअली इंग्लिश Podcast में भी नहीं कवर किया है इस टॉपिक को, बाहर बात कर रहे थे इस टॉपिक के बारे में।
हाँ।
तीन बहुत बड़े revolution आ रहे हैं हमारे लाइफ में अगले पाँच दस सालों में। पहला revolution है एआई, दूसरा revolution है बायोटेक, तीसरा revolution है quantum computing. मैं उस तीसरे revolution के बारे में पूछना चाहूँगा, दस साल दूर है, आप कैसे समझाओगे आप quantum computing होता क्या है हिंदी में, वो भी? <laughs> बेस्ट ऑफ लक।
बहुत बहुत मुश्किल सवाल है। तो देखिए, आज हम कंप्यूटर्स तो हमारे डेली लाइफ में है।
जी
आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो भी एक कंप्यूटर है।
जी।
आप लैपटॉप यूज़ करते हो, आप टैबलेट यूज़ करते हो, आप जो भी यूज़ करते हो, आप अगर वॉशिंग मशीन भी यूज़ करते हो उसमें भी कंप्यूटर चिप है। तो हर जगह कंप्यूटिंग तो है हमारे जीवन में। ये ट्रेडिशनल कंप्यूटिंग है या फिर लेगेसी कंप्यूटिंग है। उसका जो मेन यूनिट क्या है वो है सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो माइक्रोचिप जो हर कंप्यूटर के अंदर होता है। अगर आप कंप्यूटर असेंबल करते हो खुद से तो उसमें सबसे महंगी चीज क्या होती है? सीपीयू,
जो कंप्यूटर का दिमाग होता है, जिस इंसान का दिमाग कंप्यूटर में सीपीयू है।
दिमाग होता है। हाँ, या तो जो सीपीयू है that is the heart of every computer.
ओके।
Her computer में, आपके फोन में भी सीपीयू है। तो ये जो सीपीयू है उसका आर्किटेक्चर क्या है? इट इज बेस्ड ऑन एक सिलिकॉन का वेफर लेंगे आप, उसके ऊपर बहुत छोटे छोटे सर्किट्स बनाएंगे और ये सर्किट्स के ऊपर सारा लॉजिकल प्रोसेसिंग ये सब होता है। मेमोरी का अलग से एक मॉड्यूल है, रैम का आपको चिप लगाना है। तो ये इस प्रकार से अब तक कंप्यूटिंग होता रहा है। It is all based on silicon wafer, क्या बोलते हैं, V L S, very large scale integration, जो टू डायमेंशनल होता है, अभी थ्री डायमेंशनल भी शायद होगा। ये ट्रेडिशनल कंप्यूटिंग है। अब quantum computing kya hai? Quantum computing will be computing जो एटॉमिक और सब एटॉमिक लेवल पे हम करेंगे, मतलब एटम्स के थ्रू हम कंप्यूटिंग करेंगे। और ये बहुत ही नया technology है, उसके लिए आपको बहुत ही लो टेम्परेचर चाहिए सबसे पहले, ताकि आप एटम्स, देखिए अगर आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे एटम्स रखेंगे तो उनका एक थर्मल मोशन होता है, थर्मली वो वाइब्रेट करते रहते हैं।
हम्म। मतलब जो हमारे आसपास गर्मी है एटम्स को भी स्टिमुलेट कर देती है, एटम्स नाचने लगते हैं।
हाँ, गर्मी, हाँ, नाचने लगते हैं।
ओके, पर
हमारे आसपास जो हवा है वो हवा क्यों बहती है? क्योंकि वो गर्म है, उसमें हॉट और कोल्ड रीजन्स है।
हम्म
तो अगर आपको एटम्स को पूरी तरह से कंट्रोल करना है तो सबसे पहले आपको बहुत ही ठंडा एक, एक रीजन चाहिए, आपको बहुत ही लो टेम्परेचर चाहिए। उसके बाद आपको हर एक एटम को ट्रैक करना है, उसको सुपर पोजिशन में डालना है, क्वांटम सुपर पोजिशन में, और फिर उन सुपर पोजिशन के, के ऊपर आपको क्वांटम एल्गोरिथम्स रन, रन करने हैं। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। अगर आप ये कर पाएंगे तो आपका जो प्रोसेसिंग कैपेबिलिटी है वो बहुत, फॉर सर्टन प्रॉब्लम्स It will exceed जो आपका जो रेगुलर कंप्यूटर, जो आपका जो स्टैंडर्ड कंप्यूटर है उसका जो पावर है उससे बहुत गुना एक्सीड हो जाएगा। किस लिए? क्योंकि quantum computers actually parallel universe में ऑपरेट करते हैं।
एक एक मिनट, मुझे ये थोड़े <laughs> बेसिक लेवल में आकर हल्के से समझाना पड़ेगा। अगर मैंने किसी से पूछा कि थ्री इंटू थ्री क्या होता है, तो लोग तुरंत कहेंगे nine.
No,
Three into nine twenty seven, ठीक है, नाइन इंटू नाइन एटी वन।
twenty seven.
अभी सेवनटीन इंटू थर्टीन बोलो। <laughs> कुछ लोगों ने कहा जवाब, कुछ लोगों ने जवाब दिया, कुछ लोगों ने नहीं दिया। अभी three hundred and sixty one into one ninety seven बोलो, आपकी लिमिट सडनली हिट हो गई। अभी ten thousand one hundred and twenty into three million बताओ, या three point seven eight five million बताओ, आपकी लिमिट तक आप पहुंच गए। उसी तरह आज के ज़माने में कंप्यूटर्स की लिमिट होती है, quantum computing में ऑलमोस्ट कोई लिमिट नहीं होती। इसका ये मतलब है कि हम बेसिकली कंप्यूटर के अंदर यूनिवर्सेस बना सकेंगे, हम बायोलॉजी को सिमुलेट कर पाएंगे। इन अ वे अगर हमारे संसार में भगवान है तो हम बेसिकली भगवान के क्वांटम कंप्यूटर के अंदर ऑलरेडी जी रहे हैं।
<laughs>
उसी तरह हम भी एक यूनिवर्स बना पाएंगे उस कंप्यूटर के अंदर, हम उस कंप्यूटर के भगवान बन जाएंगे। और ये दस साल दूर है।
अब ऑलरेडी क्वांटम कंप्यूटर्स बन चुके हैं, लेकिन अभी बहुत बड़े हैं और उनका लिमिटेशंस है। तो उन टेक्नोलॉजिकल लिमिटेशंस को हमें सरपास करना है और उनको मिनिएचर मिनिएचराइज करना है ताकि डेली लाइफ में आ जाए क्वांटम कंप्यूटर्स। अगर ये होगा तो पूरा पूरा पूरी दुनिया रेवोल्यूशनाइज हो जाएगी।
आप एज अ साइंटिस्ट ये कह रहे हो, क्योंकि science एक्सपेरिमेंट्स भी फिर आप कंप्यूटर के अंदर कर सकते हो, क्योंकि अभी आज के ज़माने में केमिकल एक्सपेरिमेंट, बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट आप लैब में करते हो असली बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स के साथ, बायोलॉजिकल एटम्स के साथ।
हाँ, अंदर ही कर पाएंगे आप। यस।
पर अगर कल जाके आप अपने कंप्यूटर में एग्जैक्टली उन एटम्स को सिमुलेट कर पाओगे, उन एटम्स पर कंट्रोल ला पाओगे, तो क्या क्या हो सकता है science में, ये बताओ पहले।
फॉर एग्जाम्पल फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री जो है, फार्मा फार्माकोलॉजिकल इंडस्ट्री, उसमें क्या होता है कि हमें बहुत सारे टेस्ट करने पड़ते हैं। अगर अगर आप किसी को ट्यूबरक्यूलोसिस हुआ है तो आजकल बहुत ही मेडिसिन रेजिस्टेंट स्ट्रेन्स आ रहे हैं ट्यूबरक्यूलोसिस बैसिलस के, जो जो उसका जो बैक्टीरिया है उसका दवाई काम नहीं करती है।
मतलब दवाइयाँ काम नहीं करती,
M D R tuberculosis, multiple drug resistant tuberculosis, X D R extensively drug resistant tuberculosis. तो उसके लिए फिर हमें नई दवाइयाँ ढूंढनी पड़ेगी जो उनके ऊपर असर करेगी। तो ये दवाइयाँ क्या है? These are chemical compound, ये केमिकल कंपाउंड्स है, जिसे हम कहते हैं एंटीबायोटिक्स। तो we need to discover new antibiotics जो आज हमारे पास नहीं है। उसको हम डिस्कवर कैसे करेंगे? ट्रेडिशनली ट्रायल एंड एरर से हम डिस्कवर करते थे।
मतलब आपने एक्सपेरिमेंट करी, कुछ एक्सपेरिमेंट्स काम कर गई, कुछ ने काम बिल्कुल नहीं किया,
आपने 2000 एक्सपेरिमेंट की, उसमें से एक या दो कामयाब हो सकती है मे बी।
और उसमें उसमें से एक या दो में से कोविड निकल के आ गया। सॉरी।
कदाचित पॉसिबली। <laughs>
बोलिए सर।
तो इस ट्रायल एंड एरर के प्रोसेस से हम आज तक दवाइयाँ और एंटीबायोटिक्स को डिस्कवर करते थे। पेनिसिलिन का डिस्कवरी ऐसे ही हुआ, बिल्कुल एक्सीडेंटल डिस्कवरी था। फिर ऐसे करते आए। तो अब क्या हम कर सकते हैं कि हम अगर एआई और quantum computing को अगर मर्ज करेंगे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को, तो ये जो प्रोसेस है ड्रग डिस्कवरी का, उसको हम विद इन सेकेंड्स कर पाएंगे विथ सफिशिएंट प्रोसेसिंग पावर। क्योंकि एआई क्या करेगा कि it will create parallel tracks. आपका जो क्वांटम कंप्यूटर है वो क्या करेगा, पैरेलल यूनिवर्सेस बनाएगा या फिर पैरेलल इंस्टेंसेस बनाएगा उसी ड्रग, उसी उसी बैक्टीरिया के, और अलग अलग permutations and combinations of chemical compounds उसके ऊपर ट्राई करेगा और देखेगा इन रियल टाइम के उसके ऊपर उसका असर क्या होता है, और उस उस टाइम को भी स्पीड अप कर सकते हैं। टिपिकली एक सप्ताह लगेगा आपको देखने के लिए, या फिर फोर्टी एट आवर्स लगेंगे आपको देखने के लिए कि ये जो ये जो कंपाउंड आपने यूज़ किया है वो इफेक्टिव है कि, कि नहीं। अगर आप उसको सिमुलेट करेंगे इनसाइड अ क्वांटम कंप्यूटर, आपको एक सेकंड में मालूम पड़ जाएगा, because you can speed up speed up the time.
जितना मजा आ रहा है कि हम ये वाली कॉन्वर्सेशन हिंदी में कर रहे हैं, <laughs> इतने सारे भारतीय लोग इन चीज़ों के बारे में सीख रहे हैं इसकी वजह से।
हाँ,
इस तरह का कंटेंट इंग्लिश में भी अवेलेबल नहीं है। इस तरह का कंटेंट अगर आपको चाहिए, आपको लेक्स फ्रीडमैन का Podcast सुनना होगा हाई लेवल इंग्लिश में, या जो रोगन का Podcast सुनना होगा। बहुत मजा आ रहा है, love podcasting because of this. पर back to the topic, parallelly AI भी डेवलप हो रहा है, उस क्वांटम कंप्यूटर के अंदर भी एक एआई बॉट होगा जो आपके लिए ये सब काम करेगा।
यस, बिल्कुल
फिर पैरेलली बायोटेक भी डेवलप हो रही है, शायद बायोटेक एडवांसमेंट्स की वजह से पचास सालों में हम इमॉर्टल हो जाएंगे,
बायोटेक होगा, यस, पॉसिबल पॉसिबल
एटलीस्ट हमारे लाइफ स्पैन तो बढ़ेंगे,
बढ़ेंगे डेफिनेटली।
मतलब एजिंग हम रिवर्स कर पाएंगे शायद से, क्रिस्पर technology डेवलप होगी। बहुत घमंडी सवाल है, क्या मानव जाति अभी एक देव जाति बन रही है?
Uh, मुझे नहीं लगता कि मानव जाति कभी भी देव जाति बन पाएगी, लेकिन हम डेफिनेटली बहुत एडवांस हो पाएंगे अगर हम जेनेटिक कोड को अगर हम क्रैक कर पाएंगे तो। फॉर एग्जांपल, हमारा जो जीनोम है उसका एक सर्टन साइज है, उसके बहुत सारे ये ये पूरा जेनेटिक कोड एसेंशियली ये कंप्यूटर कोड ही है।
जी,
कंप्यूटर कोड हमारे डीएनए के अंदर इनकोडेड है। उसका अगर अगर उसको पूरा देखेंगे पूरे जीनोम को, तो हम उसके दो या तीन या चार प्रतिशत को समझते हैं। 95 96% हमारा जो जीनोम है उसको हम समझते ही नहीं है। उसका पर्पस क्या है, ये सारा जो कोड है उसका पर्पस क्या है, उसको हम कहते हैं dark matter of the DNA. जैसे यूनिवर्स में डार्क मैटर है 95%, वैसे हमारे डीएनए में भी 95% डार्क मैटर है, क्योंकि उसको समझ समझ नहीं पा रहे आज अब तक
कुछ पता नहीं चल रहा है क्या है बनती, क्या हो रहा है इधर।
क्या कर रहा है वो, उसका पर्पस क्या है और वो करता क्या है वो हम जानते नहीं है।
हाँ, ओके। हम्म
लेकिन नेचर इज पार्सिमोनियस, कुछ भी कुछ भी अननेसेसरी कोड नहीं होता है नेचर में। थ्रू इवोल्यूशन जितना भी अननेसेसरी कोड है, जेनेटिक कोड, वो निकल जाएगा ओवर हंड्रेड्स ऑफ जनरेशंस।
हम्म
तो ये ये अगर पूरा हमारा जो कोड है अगर है तो उसका कुछ ना कुछ तो पर्पस होगा।
तो maybe quantum computing and AI will help us crack the genetic code कि इसका पर्पस क्या है।
ओके ओके
अगर हम क्रैक कर क्रैक कर पाएंगे तो may be in the future हम अपने आप को इंप्रूव भी कर पाएंगे। पहली बात, पहली चीज़ हम, हमें क्या करनी होगी, we will need to slow down the ageing process या halt the ageing process. Let's say आप सत्तर साल के हो, सेवेंटी ईयर्स के, तो at least find way to halt the ageing process at seventy. बाद में we will look into trying to reversing the ageing process to a certain extent. वो होगा कि नहीं मैं नहीं जानता, लेकिन पॉसिबिलिटी डेफिनेटली है। अगर हम एआई और quantum computing को मर्ज करेंगे और इसमें अप्लाई करेंगे तो सबसे मेन बात क्या है कि हमारे जो डीएनए का जो जो क्रोमोसोम्स होते हैं उसके एंड्स पर दो ये जो टिलोमियर्स नाम की चीज़ होती है, और जितना भी जो सेल रिप्रोडक्शन होता है, सेल डिवीजन एटसेट्रा, उससे ओवर टाइम टिलोमियर्स का साइज कम होता जाता है। एंड इट इज बिलीव्ड कि टिलोमियर्स के शॉर्टनिंग से एजिंग होता है। तो दैट ये एक क्लू है, बहुत बड़ा क्लू। सो मे बी अगर उसको हम रोक पाएंगे तो एजिंग, तो ह्यूमन एज जो है, जो ह्यूमन मनुष्य की आयु है, उसको हम बढ़ा पाएंगे मे बी, और हेल्दी तरीके से।
पूरी दुनिया चेंज हो जाएगी। मतलब 20 साल बाद जो नया विराट कोहली होगा वो हमेशा के लिए खेलेगा,
हाँ <laughs> पॉसिबल।
उसकी रिटायरमेंट नहीं होगी।
या फिर जो विराट कोहली रिटायर हो गया होगा वो वापस आ जाएगा।
Oh fuck.
<laughs>
Legends playing against, so prime Dhoni playing against prime Brett Lee play, playing against prime Sachin playing against prime Jasprit Bumrah, कुछ भी हो सकता है।
Sachin, हम्म, पॉसिबल
रियलिटी चेंज हो जाएगी। इसलिए मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि क्या ये मानव जाति का इन्फ्लेक्शन पॉइंट है जहां बहुत कुछ साथ में होगा?
और डेफिनेटली इन्फ्लेक्शन पॉइंट है। We are poised on a revolution, on the brink of a revolution. बहुत बड़ा revolution आने वाला है, बहुत बड़ी क्रांति आने वाली है। हम इस क्रांति की शुरुआत फेज में हैं। बायोलॉजिकली मोस्ट लाइकली हम बहुत बदल जाएंगे नेक्स्ट बीस तीस पचास वर्ष में, तो डेफिनेटली बहुत बड़े एडवांसेस, बहुत बड़े एडवांसेस आ जाएंगे। जो मेन क्वेश्चन मेरे लिए है कि हम अपने माइंड के ऊपर क्या कर पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, जो ह्यूमन, अगर आप ह्यूमन बॉडी का जो एजिंग प्रोसेस है उसको आप स्टॉप कर देंगे तो ब्रेन का जो डिटीरियोरेशन होता है विद एज वो भी स्टॉप हो जाएगा, वी अंडरस्टैंड। फिर उसके बाद मेमोरी के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा? मैं ये क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि हमारा जो ब्रेन है वो इस इस प्रकार से इवॉल्व हुआ है कि it will last seventy eighty maybe hundred years, और उतना मेमोरी वो स्टोर कर पाएगा। अगर हम बायोलॉजिकली प्रोग्रेस करते हैं और ह्यूमन लाइफ स्पैन को दो सौ वर्ष का कर डालते हैं, तो पुरानी मेमोरीज का क्या होगा? वो ओवरराइट हो जाएगी क्या? तो आप पूरे एक as as a human being, as a व्यक्ति आप पूरे बदल जाएंगे क्या दो सौ वर्ष में? तो that is a big question. उससे डिमेंशिया होगा या इंसैनिटी हो सकता है, या फिर अल्जाइमर, पार्किंसंस का कुछ, या फिर कुछ नया निकलेगा उससे। ये सब पॉसिबिलिटीज है, and this is something we have to keep in mind.
ये technology पहले अमीरों के पास
नेचुरली नेचुरली
होगी। ओके मेरे अकॉर्डिंग अगर आप 200 सालों के लिए जिंदा होंगे, पहले आपको आ, पैसे कमाने के ट्रिक्स सीखने चाहिए और बहुत ज़्यादा पैसा अक्यूमुलेट करना चाहिए और फिर लाइफ के एक्सपीरियंसेस जैसे ट्रैवल, जैसे जो भी बाकी एक्सपीरियंसेस उन्हें हासिल करना चाहिए।
जो भी हाँ,
डू यू थिंक कि people will want to die? लोग मरना चाहेंगे?
एक्चुअली मेरा इम्प्लीकेशन वही था कि अगर आप एज एन इंडिविजुअल आपका पूरा कैरेक्टर पर्सनालिटी बदल जाएगा, आपकी पुरानी मेमोरीज चली जाएगी, तो कुछ लोग शायद मर जाना चाहेंगे। It is a possibility. हर व्यक्ति अलग होता है। कुछ लोग कहेंगे क्यों नहीं जी लेट्स लिव 200 साल 300 साल, लेकिन कुछ लोग के लिए वो जो पुराने जो मेमोरीज है वो अगर ढीली हो जाएगी या फिर चली जाएगी तो उनका लाइफ का मीनिंग चला जाएगा।
कोई भी technology जब निकल के आती है तो बहुत महंगी होती है, इसलिए शायद सिर्फ बिलियनर्स मिलियनर्स अफोर्ड कर पाएंगे।
हाँ,
आई थिंक युवाल नोआ हरारी की एक और किताब है, वहाँ पढ़ी है, twenty one lessons of the twenty first century. उसमें कहा गया है कि अगर असल में ऐसी टेक्नोलॉजीज निकल के आ गई और बिलियनर्स ने इन टेक्नोलॉजीज को खरीदा तो फिर बिलियनर्स इफेक्टिवली सुपर ह्यूमंस बन जाएंगे अवेंजर्स की तरह, और मानव जाति दो रेसेस में स्प्लिट हो जाएगी, एक अमीरों वाली रेस और दूसरी आम जनता वाली रेस।
हाँ,
और आम जनता वाली रेस ना ही हेल्दी होगी, ना ही स्मार्ट होगी, ना ही इफेक्टिव होगी कोई भी चीज़ में as compare to the super humans. तो शायद मानव जाति का future सिर्फ बिलियनर्स और मिलियनर्स की फैमिलीज से बनेगा। ये मॉर्बिड थॉट है।
पॉसिबल, मॉर्बिड थॉट है, लेकिन डेफिनेटली पॉसिबल है ये। अगर एक सबसेट ऑफ ह्यूमैनिटी के पास सारी technology आ गई, सारा पावर आ गया, और वो अगर वो सुपर चिल्ड्रन, सुपर माइंड्स वाले चिल्ड्रन यू नो बनाने लगे, तो पूरा ह्यूमन स्पीशीज में डेफिनेटली जैसे आपने कहा बाइफर्केशन हो जाएगा।
हम्म
एक एक नॉवल है पुराना science fiction novel, it's called the Time Machine, I think H G Wells का है। उसमें जो एक जो हीरो है उस वो टाइम मशीन बनाता है और वो future में जाता है। तो future में उसको दो ह्यूमन स्पीशीज दिखते हैं, मॉरलॉक्स एंड इलोय। मॉरलॉक्स ईविल वाले हैं और इलोय अच्छे वाले हैं। So that seems to be the kind of thing जो पॉसिबली हो सकता है इन द future. अगर ये technology कुछ ही लोग के पास रहेगी तो फिर वो अपने आप को इतना एम्पावर कर देंगे कि जो बाकी ह्यूमैनिटी है वो कभी उससे कैचअप नहीं कर पाएगी।
हम्म पैरेलली जब हम छोटे थे, I am sure जब आप भी छोटे थे, तब एक स्लोगन हुआ करता था, हम दो हमारे दो।
ये पॉसिबिलिटी है। हाँ,
कहा जाता था कि दो बच्चों से ज़्यादा आपको प्रोड्यूस नहीं करने। आज दुनिया भर में वो स्लोगन चेंज हो चुका है। लोग कहते हैं कि ज़्यादा बच्चों को प्रोड्यूस करो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो।
आ, क्योंकि ह्यूमन पॉपुलेशन कम हो रही है।
हाँ।
आप कुछ कहना चाहोगे इसके बारे में?
ह्यूमन पॉपुलेशन डेफिनेटली आज एक uh, हर जगह टोटल फर्टिलिटी रेट जो है मोस्टली जितना भी हाई इनकम और मिडिल इनकम नेशन है वहाँ पर TFR total fertility rate कम हो रहा है। अगर आपको एक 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 राष्ट्र का पॉपुलेशन सस्टेन करना है द सेम लेवल आपका T F R two point one होना चाहिए। Means every woman of of reproductive age should on average produce 2.1 children ये होना चाहिए फॉर सस्टेनेबल पॉपुलेशन। अगर आपका टी एफ आर 2.1 से कम होता है तो over time over the decades आपका पॉपुलेशन कम होता जाएगा और पॉपुलेशन का एवरेज एज बढ़ता जाएगा। तो चाइना में बाय 2050 पॉपुलेशन डेफिनेटली कम होगा और एवरेज एज 58 होगा चाइना में।
हम्म।
इमेजिन एक राष्ट्र का एवरेज एज एवरेज व्यक्ति 58 इयर्स ओल्ड है, पूरा वाइटलिटी चला जाता है उस उस राष्ट्र का। On and by 2100 China का जो पॉपुलेशन है it will be half of what it is today और average age will be in the sixties और seventies. It's disaster.
हम दो हमारे दो स्लोगन की वजह से जिंदगी भर मुझे लगा कि मुझे सिर्फ दो बच्चे चाहिए लाइफ में। आजकल लगने लगा कि मुझे चार पांच बच्चे चाहिए। <laughs> क्या चार पांच बच्चे प्रोड्यूस करने चाहिए?
आई थिंक कम से कम दो तो करना चाहिए, क्योंकि मैं मैं डेफिनेटली मानता हूं कि भारत का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, उसे हमें कम कम करना है।
ओके। हम्म।
आइडियली भारत का पॉपुलेशन 300 या 400 मिलियन के आसपास होना चाहिए। We are four times that,
ये क्यों कह रहा हूँ मतलब?
क्योंकि हिस्टोरिकली हमारा पॉपुलेशन लेवल उतना ही रहता था। 1947 में अनडिवाइडेड इंडिया का पॉपुलेशन पॉपुलेशन था 33 करोड़ 330 मिलियन। आज कितना है? फोर टाइम्स दैट है। इट इट इससे क्या होता है कि पूरा जो रिसोर्सेज है उसके ऊपर बहुत बड़ा बर्डन आता है। कम रिसोर्सेज से आपको ज़्यादा पॉपुलेशन को सस्टेन करना पड़ता है, जिससे कंपटीशन बढ़ता है, स्ट्राइफ बढ़ती है, टेंशन बढ़ते हैं, सब कुछ बढ़ता है। तो पॉपुलेशन कम होना चाहिए, लेकिन आप ड्रास्टिकली कम करेंगे तो बहुत सारे डेमोग्राफिक प्रॉब्लम्स आ जाएंगे, पॉपुलेशन बहुत बहुत एज हो जाएगा और नेशन का वाइटलिटी चला जाएगा। So it should happen very slowly, very gradually, maybe 200 वर्ष के टाइम पीरियड के के ऊपर ये होना चाहिए, slow slow decline of population.
पिछले सौ सालों में हमारे पूर्वजों ने काफी ज्यादा मजे करे हैं।
हुआ क्या कि अगर आपका नेशन बहुत ही इम्पोवरिश्ड नेशन है तो the only occupation is manual labour, आपको स्किल्स नहीं लगते उसके लिए।
हम्म।
अगर मैनुअल लेबर से पैसा आता है तो जितने आपके और बच्चे हैं उतना आपको पैसा आएगा। तो इसके लिए लोग in very poor countries produce lots of children. और अगर आपका एक हाई इनकम नेशन है तो वहाँ पे हर चीज़ का कॉस्ट ज़्यादा है, एजुकेशन का कॉस्ट ज़्यादा है, हेल्थ केयर का कॉस्ट कॉस्ट ज़्यादा है, इसके लिए आपको कम बच्चे करने पड़ते हैं।
हम्म।
So that's how it typically goes.
okay. Okay. ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं TRS clips हिंदी पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।